हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और bitcoin और cryptocurrency market को देख के और अच्छा महसूस कर रहे होंगे। हमने कल की वीडियो के अंदर भी आपके साथ ये शेयर किया कि एक बड़ा BULL RUN यहाँ ट्रिगर होता दिख सकता है और हमने बहुत बार बहुत वीडियो के अंदर आपके साथ में हिस्टोरिकल डाटा रखा जो बताता है कि यहाँ पर अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर की बात करते हैं या अगला एक साल हाल्विंग का के बाद का होता है, वो बहुत ज़बरदस्त हो सकता है और उसकी कुछ कुछ झलक हमें पिछले दो दिनों के अंदर देखने को मिल गई। और यहाँ पर अब क्या लगता है और ये माहौल क्यों बन रहा है उसको मैं समझाने की कोशिश करूँगा। और यहाँ पर इससे इंपॉर्टेंट बात क्या है, हर कोई चाहता है कि मैं ऐसे COINS रखूं जिनका कोई यूज केस हो या जिसके अंदर कुछ हो सकता है या यहाँ पर कुछ ऐसी बात हमें पता चले कि जिसके अंदर हाँ आने वाले टाइम के अंदर डेवलपमेंट हो रही है और उससे जो है प्रोजेक्ट को फ़ायदा होगा और प्रोजेक्ट को फ़ायदा होगा तो अल्टीमेटली हम सबको फ़ायदा होगा। तो इसके लिए आज जो मैं आपके साथ में चार पांच कॉइन शेयर करूंगा, आपको पता है मैं Singapore टोकन 2049 यहाँ पर इवेंट में आया हुआ हूँ और यहाँ पर ऑलरेडी 18-19 को वो इवेंट कल ख़त्म हो चुका है। लेकिन साइड पार्टी चलती है, साइड इवेंट चलते हैं। साइड इवेंट क्या होते हैं मैं पहले आपको वो समझा देता हूँ। एक तो होता है मेन इवेंट, लेकिन जो भी बड़े-बड़े एक्सचेंजेस होते हैं, बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स होते हैं crypto के, वो उसके आसपास शाम को या उसी सेम डे पे टाइम एक दो घंटे के लिए क्या करते हैं, कभी पार्टी दे देते हैं, कभी आपका इवेंट रख देते हैं अपने प्रोजेक्ट के बारे में बताने के लिए। तो यहाँ पर मैंने उनके अंदर भी थोड़ा जो है आप कह सकते हो मैं गया, पार्टिसिपेट किया और यहाँ पर टोकन टू जीरो फाइव जो फोर नाइन है उसके मेन इवेंट के अंदर भी जाके जो चार पांच बड़े COINS हैं जिनको हम क्लोजली वॉच भी करते हैं, तो उनके लोगों से बात करी और वहाँ उम्मीद जो है वो, आप कह सकते हो कि वहाँ पे हमने कोशिश की उनसे जानने की कि भैया प्रोजेक्ट के अंदर क्यों ग्रोथ देखने को मिल सकती है। देखो, एक होता है BULL RUN के साथ में बहती गंगा में हर कोई हाथ धो लेगा, जो भी कॉइन है जो, जो आपने सुना भी नहीं होगा वो भी आपको भागता दिखेगा। लेकिन अगर बड़े प्रोजेक्ट उनके यूज केस निकल के आ रहे हैं और वो, वो फ्यूचर में कुछ डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं तो उससे मजा ही कुछ और हो जाता है अगर आप उसमें इन्वेस्टेड हो। तो यहाँ पर पांच कॉइन मैं वो भी आपके साथ यहाँ शेयर करने वाला हूँ, जिसमें से एक आप कह लो एक कॉइन मैं ज़्यादा बुलिश नहीं हूँ क्योंकि यहाँ पर हम सुनते हैं उनकी तरफ से प्रोजेक्ट में डेवलपमेंट होगी, मार्केटिंग भी बहुत अच्छी करते हैं, लेकिन घूम फिर के करते कुछ नहीं है। लेकिन मेरा काम है आपको सही को सही बताना, गलत को गलत बताना और क्या न्यूज़ है और क्या चल रहा है वो आपके साथ में शेयर करना। तो यहाँ पे वो भी मैं आपके साथ, अ, जो है शेयर करने की कोशिश करूंगा और हो सकता है इन कॉइन से आपको कुछ फायदा होता दिखे या जो आपका भाई आपके लिए मेहनत कर रहा है उसकी वो इन्फॉर्मेशन से शायद आपको कुछ फ़ायदा हो सके, तो वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। और bitcoin के बारे में यहाँ पे क्या लगता है, क्या अब सत्तर हज़ार डॉलर जाता दिख सकता है, लेकिन उससे पहले एक गदाधारी बीम रेजिस्टेंस है, उसको तोड़ना ज़रूरी है, उसको भी बताने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों बहुत कुछ है आज की वीडियो के अंदर। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, आपके भाई को भी सपोर्ट करो। जब हम कोशिश करते हैं कहीं पे भी हो, बस कंटेंट ढूंढ के लाएं, लोगों से मैं कम, कम से कम हज़ारों लोगों से मिलाऊंगा पिछले दो चार दिन के अंदर, लेकिन कोशिश बस यही थी कि मैं आप सबके लिए कुछ ऐसा जो है इन्फॉर्मेशन ला सकूं या कुछ ऐसा समझ सकूं कि क्यों ब-, जो है बुल रन आ सकता है, क्यों मार्केट बढ़ सकती है। उसके अंदर मैं बाइनेंस के सीईओ से भी मुलाकात हुई, बाइनेंस के चीफ मार्केटिंग ऑफिसर से जो है मुलाकात हुई, और यहाँ पर आपका मैं बात करता हूँ Near के रिप्रेजेंटेटिव से मुलाकात हुई, dot के लोगों से मिला, मतलब मैं क-, समझ लो कम से कम सौ प्रोजेक्ट से ऊपर, बल्कि कल जो है जो है मैटिक पोल जो आप पॉलीगन बन गया है, पोल जो टोकन है, उसके सी-, जो है फाउंडर से भी मुलाकात बात हुई। तो कहने का मतलब है ओवरऑल हम कोशिश करते हैं कि जितने लोगों से मिल सकें और इन्फॉर्मेशन निकाल सकें ताकि जो है ना हमारी कम्युनिटी को फ़ायदा हो, तो वो करने की कोशिश कर रहे हैं। तो आप भी हमारा साथ दो, सपोर्ट करा करो, इसलिए कहते हैं चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक और शेयर किया करो। ये इन्फॉर्मेशन जो होती है ना, आज आपको रियलाइज़ नहीं होगा, लग-, लेकिन अगले छः महीने से एक साल के बाद में जब ये, ये जो कॉइन आपको जो कहते हैं ना मूंगफलियों के दाम पे, जो आप कहते हैं, मैं क्या कहता हूँ, मूंगफलियों के दाम पे आप कह लीजिए बादाम मिल रहे हैं, आप कह, जो कह सकते हो कि भैया छिलके मिल रहे हैं, ठीक है, छिलके के प्राइस में मिल रहे हैं, तो इसका फ़ायदा उठा पाओगे। लेकिन इसके लिए थोड़ा सा यहाँ पर आपको छः महीने से डेढ़ साल देना पड़ेगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं bitcoin की बात करता हूँ, और bitcoin का जैसा हम एक्सपेक्ट कर रहे थे 50 बेसिस पॉइंट 18 तारीख को जो है फेड ने कम किया और उम्मीद थी मार्केट पंप करेगी और मार्केट ने पंप यहाँ किया। 64,000 डॉलर्स को यहाँ पार करते दिख रही है। ब्लैक रॉक हो गया, माइकल सेलर हो गया, या बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशंस हो गए, टेस्ला हो गया, इलॉन मस्क हो गया, हर कोई आपको पता है cryptocurrency के लिए प्रो भी हैं और ये माल रखते भी हैं, bitcoin बटोर के रखे हुए हैं। तो यहाँ पर इनका जब मन करेगा और जैसा अगर साइकिल घूमा, हिस्टोरिकली अगर आप डाटा को भी देखते हो तो साइकिल घूमा तो भैया यहाँ से bitcoin भी आपको 3 से 5 गुना लगता दिख सकता है। लेकिन मैंने जब सब लोगों से बात करी या जो जितने भी इन्फ्लुएंसर्स हैं नए पुराने, उनसे जब बात करी तो एक एवरेज जो है फिगर निकल के आई कि हर कोई सोच रहा है यार एक बीस से, जो हम अक्सर आपके साथ शेयर करते हैं, एक बीस से डेढ़ लाख डॉलर bitcoin का पीक तो कम से कम होना चाहिए। लेकिन स्टैंडर्ड चार्टेड की बात करते हैं, बड़े-बड़े और इंस्टीट्यूशंस की बात करते हैं, उनकी प्रोजेक्शन या कई टेक्निकल जो इंडिकेटर्स हैं वो प्रोजेक्ट करते हैं कि भैया 2.5 से 3 लाख डॉलर भी जा सकता है। ये बात कर रहा हूं मैं लॉन्ग टर्म में या 2025 में इसका पीक ऐसा हो सकता है। लेकिन अगर मैं शॉर्ट टर्म के अंदर बात करता हूं तो क्या निकल के आता है, आपको हमने चार पांच गोले बना के दिए हुए हैं, यानी कि चार पांच सर्कल सपोर्ट और रेजिस्टेंस की बात करते हैं। तो जहां आप 54, 50, आप कह लीजिए 56, 58,000 डॉलर्स जहां पे इसको एक रेजिस्टेंस मिल रही थी, आप कह लीजिए अब सपोर्ट निकल के आ रही थी, वहीं घूम रहा था। और यूजुअली वो bitcoin ईटीएफ की एवरेज बाइंग का प्राइस यहाँ निकल के आता है। अब यहाँ से जब उसने सपोर्ट बनाई, कोशिश की 50 डे मूविंग एवरेज को ब्रेक करने की, जब उसको ब्रेक किया 100 पे आया मूविंग एवरेज पे, 100 को ब्रेक करते ही अब जो इंपॉर्टेंस रखता है वो है 200 डे मूविंग एवरेज। हमने अक्सर देखा है कि इसके नीचे जब बुल मार्केट के अंदर होते हैं तो आता नहीं है, और आता है तो ज़्यादा दिनों तक नहीं रहता है, महीना डेढ़ महीना ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ रहता है। और आप पीछे की हिस्ट्री को देखोगे तो आपको आइडिया लग जाएगा। अगर आप पीछे के चार्ट को 200 डे मूविंग एवरेज से कंसीडर करोगे तो आपको आइडिया लग जाएगा कि भैया आ सकता है, सपोर्ट टेस्ट कर सकता है, लेकिन मंथली कैंडल के अंदर या एक दो महीने की कैंडल के अगर नज़रअंदाज कर सको तो उसके ऊपर क्विकली bitcoin का प्राइस आता है। तो अभी 64, 65,000 डॉलर्स के बीच में वो रेजिस्टेंस निकल के आ रही है। और अभी आप देखो आज सुबह 64,000 डॉलर्स को इसने हिट किया, वो रेजिस्टेंस फेस किया, तो आप कह लीजिए हो सकता है कुछ दिन यहाँ पे इसको टेस्ट करता दिखे। अगर यहाँ ये शॉर्ट टर्म में भी पार कर जाता है तो सीधा ये सत्तर हज़ार डॉलर का टारगेट या 69,000 डॉलर जो कि प्रीवियस ऑल टाइम हाई था 2021 का, उसको हिट करता दिख सकता है। तो bitcoin को लेके बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं और इलेक्शन की बात करते हैं तो ट्रंप तो पूरे एग्रेसिव यहाँ लगते हैं। और आप सबको ये मैं बता दूं कि आपको, आपने किसी प्रेसिडेंट को या कोई प्रेसिडेंट कंटेस्ट कर रहा है और पहले यूएसए का प्रेसिडेंट रहा है, किसी को bitcoin से पेमेंट करते देखा है? ट्रंप भाई साहब एक शॉप या रेस्टोरेंट के अंदर जाके जो है खाने के लिए पेमेंट करते दिख रहे हैं। तो सोच लो अगर उनको bitcoin को प्रमोट करना पड़ रहा है तो उनके लिए कितनी यूटिलिटी होगी, या उनको पता है कि भैया यहाँ पर कितने लोग bitcoin और cryptocurrency के अंदर हैं। तो ये नज़रअंदाज करना शायद हमारे लिए गलती हो सकती है। बस बाकी तो देखो दोस्तों, मार्केट है, जब हम पंद्रह हज़ार बोलते थे तब भी कई लोग नहीं सुनते थे, आज हम साठ हज़ार डॉलर से ऊपर हैं तब भी कुछ नहीं, कोई नहीं, कई लोग नहीं सुनेंगे। कई लोग पचास हज़ार डॉलर पे भी आया था, उनके दिल का घंटा घर बन गया था, धड़ धड़ धड़। तो भैया ये सब चीज़ें चलती रहेंगी, हमें फोकस करना है। और हमेशा यही बोलता हूँ, take a chill pills, relax करो। जितना वॉलेट को देखोगे लॉन्ग टर्म के हिसाब से हो तो पैनिक में आओगे, अपने माल को औने पौने दामों में इन बड़े लोगों को बेच दोगे। और वो ही हम कोशिश करते हैं कि भैया अगर आप रिस्क ले सको तो उतना लो कि आपको ये औने पौने दामों में इन बड़े लोगों को जो है बेचने की ज़रूरत ना पड़े। बाकी अगर कोई अगर ऐसी कंडीशन आ जाए कि भैया मार्केट उथल पुथल हो जाए तो हम कह नहीं सकते, लेकिन हमें लगता है कि यहाँ पर cryptocurrency market अगर हिस्टोरिकली देखते हैं तो जैसा हम लगातार वीडियो बना रहे हैं, सौ दिन और सौ दिन देख लो, छः महीने देख लो, 2024-25 रुक जाओ। तो ये इसलिए कर रहे हैं कि भैया अपॉर्चुनिटी दिखती है, लेकिन रिस्क उतना लो कि यहाँ पर आप झेल सको और आपकी फैमिली सफ़र ना करे और आपकी रातों की नींद खराब ना हो। उम्मीद करता हूँ bitcoin के बारे में एक ओवरऑल आइडिया लग गया होगा कि लॉन्ग टर्म में क्या प्रोजेक्शन लेके चल सकते हो। यहाँ पे लोग जो हैं या जो यंग इन्फ्लुएंसर्स हैं, नए आ रहे हैं, पुराने आ रहे हैं, और आने वाले टाइम के अंदर बहुत सारी और वीडियोस आपको आती दिखेंगी। हमने बहुत सारे लोगों के साथ वीडियो बनाई हैं और उम्मीद करूंगा वो भी आप उस वो आपको पसंद आएंगी। तो इसके लिए वीडियो को, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लो ताकि उस कंटेंट का भी आप फ़ायदा उठा सको और इन्जॉय कर सको। और साथ के साथ अपने भाई को लाइक कर दिया करो, सपोर्ट कर दिया करो। एक ये बटन टक टक करने में ज़्यादा मेहनत नहीं लगती है, ठीक है, जितना वीडियो में बोलने में, इंफॉर्मेशन गैदर करने में लगती है, ठीक है। अब यहाँ पे हम बात करते हैं पांच COINS की, और पांच कॉइन की अगर मैं बात करता हूँ उसमें से पहला कॉइन है, देखो ये meme कॉइन है। अगर मैं meme कॉइन की बात करता हूँ, उसके अंदर मैं उनके काउंटर पे गया टोकन 2049 के अंदर, वहाँ पे उनका मार्केटिंग का एक बंदा मिला। तो मैंने सीधा पूछा कि भैया क्या कर रहे हो, तो इन्होंने एक रिवोल्ट करके एक अपना और चीज़ लॉन्च की है इसके अंदर, और उसने बताया, और हमें पता है बाइनेंस पे इसका फ्यूचर लिस्टेड है। यूजुअली हमने देखा है जिस कॉइन का बाइनेंस पे फ्यूचर लिस्ट होता है तो वो स्पॉट में आता दिख सकता है। तो यहाँ पर इस कॉइन की बात करें, और हमने आपको ये बताया था, आ, पिछली वीडियो देख लीजिएगा, 25 पोर्टफोलियो के पच-, जो है 25 COINS जो आपके पास होने चाहिए पोर्टफोलियो, उसमें भी पिछले एक महीने के अंदर लगातार मैंने आपके साथ में शेयर किया और zero point double zero four dollar के नीचे शेयर किया। आज इसका प्राइस है zero point double zero five five dollar, यानी कि अगर आपने उस टाइम पे हमारे कहने पे लिया होगा तो आज आप 15 20 25% के प्रॉफिट में तो बैठे होंगे। लेकिन उससे जब मैंने बात की तो हमने पूछा कि चलो भैया आपको तो पता होगा बाइनेंस पे कब लिस्टिंग होगी, तो भाई साहब ने कहा कि भैया बाइनेंस के अलावा किसी को नहीं पता होता कि हम ये कौ-, ये कौन, कौन सा कॉइन लिस्ट कर देंगे, और वो भी कुछ मिनटों पहले ही ये बताते हैं। तो बाइनेंस के बारे में जब ये बात पता चली कि भैया प्रोजेक्ट वालों को भी नहीं पता होता, क्योंकि क्या होता है कई लोग ना इनसाइडर न्यूज़ इधर उधर फैला के जो है एनकैश करने की कोशिश करते हैं, और कई लोग जो होते हैं इंटरनली, जैसे कि हमने कई बार देखा है कि उनको न्यूज़ मिल जाती है तो माल भर लेते हैं और जैसे ही बाइनेंस पे आता है पंप करता है तो वो डंप कर देते हैं। तो ये उनकी टीम को भी नहीं पता, लेकिन हाँ उनका ये कहना है कि हम उम्मीद कर रहे हैं कि बाइनेंस पे ये आता दिख सकता है स्पॉट के अंदर भी। तो इस कॉइन को क्लोजली वॉच कीजिएगा। हमने इसकी जो है एंट्री zero point double zero four के आसपास बताई थी, उम्मीद करता हूँ ऑलरेडी प्रॉफिट में होंगे। लेकिन अगर ये बाइनेंस पे लिस्ट होगा, अभी देखोगे तो लॉन्चिंग प्राइस के आसपास ही है, तो बाइनेंस पे लिस्ट होगा तो हो सकता है zero point double zero one, और ये कई multiple time return in future. Meme coin है, लो कैप या कह लीजिए मिड कैप कॉइन है, तो ये ग्रोथ के चांसेस दूसरे meme coins से बेटर दिख सकते हैं, जैसे इसके अंदर दिख सकते हैं, जैसे ब्रेड के अंदर दिख सकते हैं, ठीक है। ये एक कॉइन इस पे नज़र बना के रखिएगा।
इन्वेस्टमेंट करना नहीं करना आपकी जिम्मेवारी है, हम फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं हैं। हम जो मैंने इन्फॉर्मेशन निकाली आपके सामने शेयर करने की कोशिश कर रहा हूँ। दूसरा कॉइन है वो है safepal, S F P. Safepal के सीईओ से मैं पर्सनली मिला और उनसे मेरी बात भी हुई, हमने इंटरेक्शन भी किया, उन्होंने मुझे प्रोडक्ट भी दिखाए कि उनके पास तीन प्रोडक्ट हैं जो वॉलेट की बात करते हैं। लेकिन उन्होंने एक और बात बोली कि देखो safepal एक ऐसा कॉइन अभी जो निकल के आ रहा है कि दूसरे कॉइन से देखते हैं जो रिसेंटली क्रैश की है, ये इतना नहीं टूटा और उसी लेवल के आसपास ये चल रहा है 0.8 डॉलर के आसपास। और इसका लो रिसेंटली जो पहले अभी बनाया है इसने, वो भी 2023 में बनाया था, वो था 0.34, यानी कि जितने कॉइन अभी आप देखते हो, क्या आर्बिट्रम ले लो, इथेरियम ले लो, dot ले लो, सब अपने लो को अभी रिसेंटली टेस्ट किया है, लेकिन ये ज़्यादा नहीं टूटा। तो यहाँ पर एक यूज़ केस तो ये है ही, इनके वॉलेट्स भी हैं, इनका ऐप भी है, लेकिन एक और इंटरेस्टिंग बात जो उन्होंने बताई, जो मैं आपको आपके साथ में शेयर करना चाहता हूँ, वो है कि ये Telegram पे अपना वॉलेट लेके आ रहे हैं। और आपको पता है Telegram आज की डेट में एक हॉट चीज़ है और हर कोई Telegram से कुछ ना कुछ एसोसिएशन अपना करना चाहता है।
Allow people to own a Swiss bank account to on and off ramp. And also next month, we are gonna have a, sp- a small mini wallet on Telegram as well.
A game or a mini wallet? Okay, just like wallet.
Yeah, we are building new wallet as well, of course. But we are, we are building new, but something that is secure, audited, and also affordable to all of us.
Okay, okay. Okay, it means uh, just like Telegram wallet or Tonkeeper, you will be able to, I mean, uh, you will get the app like a safe.
Yeah, use it on Telegram. Yeah, yeah, yeah. We can get, yeah, you can have the same same experience on Telegram.
तो ऐसा लगता है कि यहाँ पर अगर Telegram का ये वॉलेट लेके आएंगे या Telegram पे एक्सचेंज इंटीग्रेट करते दिखेंगे तो यहाँ पर ये भी एक बड़ी चीज़ होते दिख सकती है और इससे इसके कॉइन को या इसके यूज़ केस को आपको और बूस्ट मिल सकता है। तो इस कॉइन पे भी नज़र बना के रखिएगा। अगर आप एंट्री के लिए देख रहे हो, ऑलरेडी ये पंप हो चुका है, लेकिन अगर 0.6 या 6.5 के आसपास मिले तो एंट्री बनाई जा सकती है। और हम उम्मीद कर रहे हैं कि अपने ऑल टाइम हाई के आसपास, जो कि आप कह लीजिए तीन, साढ़े तीन डॉलर का है, ये छूता दिख सकता है। अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ तीसरे कॉइन की, वो है near protocol. Near protocol की बात करते हैं, उनकी टीम से मेरी बात हुई, नेक रॉब I guess वहाँ वो बैठे हुए थे। तो जब उनसे इंटरेक्शन हुआ तो वहाँ पे क्या निकल के आया कि देखो near protocol एक अच्छा कॉइन है, इसके अंदर बहुत सारे चीज़ें वो वर्कआउट कर रहे हैं और बहुत सारे इन फ्यूचर डेवलपमेंट होते दिखेंगे। तो मेरी कोशिश है सिर्फ प्राइस के बारे में ना बताऊं कि जो चल रहा है, जो अंदर खाने बात चल रही है, जो आम लोगों तक नहीं पहुंच पाती है या हमने, हमें भी पता चलती है तो न्यूज़ और मीडिया के माध्यम से पता चलती है, जब उनसे समझते हैं तो और लगता है। तो इसके लिए यहाँ पे इनके बहुत सारी चीज़ों के ऊपर चीज़ें वर्कआउट कर रहे हैं। तो इस कॉइन के अंदर जो हम आपको लगातार साढ़े पाँच, आप कह लीजिए चार डॉलर के नीचे मैंने कितना बोला आप इसको ले लो, उम्मीद करता हूँ आपने एंट्री बनाई होगी। ऑलरेडी ये पंप हो चुका है 4.3, लेकिन मुझे लगता है ये अभी रिसेंटली जो आठ डॉलर के आसपास है उसको तो पंप करता दिख ही सकता है वहाँ तक, लेकिन और ज़्यादा मल्टीपल टाइम रिटर्न देने का ये कॉइन भी पोटेंशियल रखता है। अगर मैं चौथे कॉइन की बात करता हूँ वो है Aptos. Near Aptos अक्सर आपने हमारे वीडियोस के अंदर सुना होगा, देखा होगा। Aptos की कल मैं पार्टी में था और उनके काउंटर पे भी गया था टोकन 2049 के अंदर। जब मैं उनकी पार्टी में गया था वहाँ पे लोगों से इंटरेक्शन किया, बात की और उनके काउंटर पे जब था उनसे वहाँ डिस्कशन की, तो एक्स, एक्स जो है Aptos है ना वो भी कुछ जो है डेवलपमेंट कर रहा है और जो इसकी ट्रांजैक्शन उन्होंने करके दिखाया, जो उनका जो चीज़ें उन्होंने बताई, तो ऐसा लगता है ये प्रोजेक्ट भी आने वाले टाइम के अंदर अच्छा करता दिख सकता है। टॉप 50 के अंदर ये कॉइन आता है और ऑलरेडी अभी जैसे sui पंप किया ना हमने, sui आपको आधे डॉलर के आसपास कितना बोला ले लो भैया, ले लो ले लो, कई लोगों ने लिया होगा, कई लोगों ने नहीं लिया होगा। आज आप टू एक्स में इसी पिछले पंद्रह, आप कह लीजिए पिछले दो महीने के अंदर बैठे हो, तो ठीक है ना। तो कई लोग ये कहते हैं कि COINS रिटर्न नहीं देते हैं या ऐसा, या जो है कई बार ऐसा होता है कि भैया मार्केट के अंदर रिटर्न नहीं मिलते हैं। अब ये आपके सामने एग्जांपल है, sui sui कर करके हमने कितनी sui चुभाई आपको, लेकिन आपको वही होता है ना कि भैया बेयर मार्केट के अंदर हर कोई सुन बैठा हुआ है, चुभा लो, इतने हथौड़े लग चुके होते हैं कि भैया <laughs> दिल की धड़कनें ही काम करना बंद कर देती हैं, होता है। लेकिन यहाँ पर sui और पोटेंशियल रखता है। sui की बात भी मैं करूँगा आगे, उसके अंदर क्या डेवलपमेंट चल रही है वो भी मैं आपके साथ में शेयर करूँगा। लेकिन Aptos जो है वो भी आपको आने वाले टाइम के अंदर एक अच्छा पोटेंशियल रखता है और आने वाले टाइम के अंदर वो भी अच्छा करता दिख सकता है। इसका ऑल टाइम आप कह लीजिए अभी रिसेंटली इसने उन्नीस डॉलर के आसपास इस साल में लगाया था, तो वहाँ तक तो ये कभी भी जा सकता है, यानी कि टू थ्री एक्स तो ये जा सकता है, लेकिन इससे हम और ज़्यादा एक्सपेक्ट कर रहे हैं आने वाले टाइम के अंदर। अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पर sui की, जिसके बारे में मैंने बात करी, आधे डॉलर के आसपास कितना बताया आप ले लो, अगर आपने नहीं लिया है तो एक अपॉर्चुनिटी मिस हो चुकी है। लेकिन इसकी न्यूज़ मैं आपको बता देता हूँ, गेमिंग कंसोल जैसे सोलाना है ना, उसने अपना फ़ोन निकाला था, उसको एयर ड्रॉप देते थे, ऐसी ये गेमिंग कंसोल पे वर्किंग कर रहे हैं और उस पर जो फिर वो एयर ड्रॉप्स करा करेंगे, तो इसकी वजह से भी इसकी डिमांड बढ़ रही है और एक यूज़ केस और इसकी ट्रांजैक्शंस फास्ट होती हैं। तो यहाँ पर मैं नहीं बोलूँगा कि भाई आपको एंट्री बनानी चाहिए, लेकिन हाँ इन्फॉर्मेशन थी, मैंने आपको जो है बता दी कि अगर आप होल्ड कर रहे हो तो लॉन्ग टर्म में ये कॉइन भी आपको अच्छा करता दिख सकता है, ठीक है ना। अब मैं बात करता हूँ आखिरी कॉइन की, वो है polkadot. Dot ने भैया हमारे लिए तो बिल्कुल dot ही कर दिया, फुल स्टॉप लगा दिया, ज़ीरो, क्योंकि मैंने वहाँ उनके रिप्रेजेंटेटिव थे I think निक, उनसे बात करी थी। लेकिन वहाँ पे जब मैंने पूछा कि भैया आप यहाँ पर आपके प्राइस के अंदर ग्रोथ नहीं है, तो उन्होंने मुझे दो बातें बोली और मुझे भी बात कुछ कुछ समझ में आई। लेकिन जब मैंने उनसे पूछा कि भैया जो आपका polkadot 2.0 कब आएगा, क्योंकि उसके बिना जो डेवलपर्स हैं उनके लिए काम करना इस प्रोजेक्ट पे मुश्किल हो रहा है और आप मार्केटिंग तो ज़बरदस्त कर रहे हो, हर इवेंट के अंदर आपके काउंटर होते हैं बड़े-बड़े, आप मार्केटिंग करते हो, सब कुछ दिखता है, लेकिन जब ये बात आती है तो भैया आपका ये ज़ीरो क्यों हो जाता है, ये आप मुझे समझाइए कि मैं यह कि bitcoin में जान नहीं लगती है।
And when should we expect to come this Polkadot launch?
So again, it's a phased out, uh, phased out process. So we just went through phase one, which is eliminating crowd loans. Now elastic scaling is going to be set up for Q1 of 2025, and Jam is probably Q3, Q4 of 2025.
Okay. So most probably within next 3 to 6 months we can expect Polkadot 2.0 to come.
The beginning of Polkadot 2.0.
The beginning of.
Yes, sir.
Okay, that's good.
तो उसका कहना है कि हाँ अगले तीन से छः महीने, पहले तो दिसंबर बोल रहा था, फिर दिसंबर से वो हो गया भैया मार्च, तो अगले तीन से छः महीने के अंदर इसकी शुरुआत आपको होते दिख सकती है। जब वो होगा तो शायद इसके अंदर कुछ अच्छा होता दिखे, नहीं तो अगर बुल रन के अंदर अगर आपने ये होल्ड किया हुआ है तो हो सकता है फोर फाइव एक्स ये बीस पच्चीस पचास तीस डॉलर तक चला जाए। और लेकिन जब मैं बात करता हूँ, जब तक पोल जो polkadot 2.0 नहीं आएगा तो मुझे नहीं लगता ये अपने ऑल टाइम हाई के आसपास छूने वाला है। बाकी हर कोई पॉजिटिव है, बहुत सारे लोग होल्ड करके बैठे हुए हैं, तो बस यही सोच रहे हैं कि रिकवरी हो जाए। तो ये जो है इन्फॉर्मेशन थी, ये जो पांच COINS थे जिनकी टीम से मैंने बात करी और सारी इन्फॉर्मेशन निकल के आई यहाँ पर, वो आपके साथ शेयर करने की कोशिश की है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी और ऐसी इन्फॉर्मेशन और बहुत सारा कंटेंट है मेरे पास में टोकन 2049 SINGAPORE से आपके साथ शेयर करने के लिए। तो चैनल को भाइयों बहनों सब्सक्राइब कर लो, थोड़ी मेहनत कर लो, वीडियो को शेयर कर दो, लाइक कर दो, इतना तो आप भी हमारे लिए काम कर दो, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगा होगा और ट्विटर Telegram को फॉलो कर लीजिए इंस्टेंट, इंस्टेंट अपडेट के लिए। नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने उसका भी लिंक दे दिया है, ठीक है। टेक केयर, अभी के लिए विदा लेता हूँ, खुश रहिए। अभी के लिए विदा लेता हूँ, अभी के लिए विदा लेता हूँ, कितनी बार बोल चुका हूँ, ठीक है, आप भी बोल रहे होगे, ठीक है, लेकिन दिस इज़ फाइनल. अभी के लिए विदा लेता हूँ, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज, थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।